एडवोकेट मुकेश मल्होत्रा ने भरा निर्दलीय नामांकन, जमकर उमड़ा जनसैलाब। खबर कराहल से है, जहां भाजपा द्वारा लंबे अरसे से आदिवासी चेहरों को विधानसभा प्रत्याशी बनाया जा रहा था और पिछली बार भाजपा से आदिवासी विधायक ने जीत भी दर्ज की थी, मगर इस बार अन्य दलों के अलावा बीजेपी ने भी आदिवासी समाज से कोई प्रत्याशी मैदान में नहीं उतारा, जिससे इतना संख्या बल होने के बावजूद टिकट न मिलने से समाज को बड़ी ही उपेक्षा महसूस हुई। इस विरोध के चलते आदिवासी समाज ने महासभा करके अपना खुद का उम्मीदवार विजयपुर विधानसभा में सरपंच संघ के अध्यक्ष और सहारिया विकास परिषद के प्रदेश अध्यक्ष मुकेश मल्होत्रा के रूप में उतार दिया है। वहीं सोमवार को मुकेश मल्होत्रा ने हजारों समर्थकों के साथ विजयपुर में रैली निकालकर निर्दलीय नामांकन भर दिया है। मुकेश मल्होत्रा ने चुनावी समरभूमि में उतारे जाने से भाजपा और कांग्रेस के दिग्गज उम्मीदवारों का पूरा गणित फेल होता नजर आ रहा है, क्योंकि विजयपुर विधानसभा में आदिवासी समाज की बहुत बड़ी वोट बैंक है। वहीं मुकेश मल्होत्रा का सभी वर्गों के साथ तालमेल ठीक होना भी दूसरे प्रत्याशियों के लिए कठिनाई का सबब बनता ही जा रहा है। इस समय आदिवासी समाज के अधिकतर बड़े नेता मुकेश मल्होत्रा के समर्थन में सभाएं कर रहे हैं, जो समाज को एक सूत्र में बांधने का काम कर रहे हैं। सुनिए क्या बोले मुकेश मल्होत्रा और समर्थक।
पहले तो आपको सार्थक news को बहुत बहुत धन्यवाद। कल हमने नामांकन भरा है और जनता के कहने पर, विजयपुर क्षेत्र के जो मतदाता हैं उसके कहने पर हम लोगों ने फार्म डाला है और हम लोग दमदारी के साथ चुनाव मैदान में है। कांग्रेस और बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं इनको पछाड़ कर और जीत हासिल करनी है हमको। जनता के आशीर्वाद हमारे साथ में है।
अच्छा, इस बार पुर में आदिवासियों को दरकिनार किया गया है, उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
इसीलिए तो मैं लड़ रहा हूँ पूरी ग्वालियर चंबल संभाग की तरफ से और विजयपुर की जनता की तरफ से, क्योंकि बीजेपी कांग्रेस ने हमारे आदिवासी भाइयों का टिकट काटा है, तो इसका बदला लेना है हमको और हमारे समर्थन में सर्व जाति का समर्थन है और हम चुनाव हासिल करेंगे और बीजेपी कांग्रेस का यहाँ से चूपड़ा साफ करके भेजेंगे।
हम पूरे क्षेत्र में घूम रहे हैं, आपको बताना चाहेंगे कि इस बार का चुनाव आपके लिए बहुत ही चुनौतीपूर्ण है, इसके लिए आपने क्या रणनीति बनाई, आप चुनाव कैसे जीतेंगे?
ये चुनौतीपूर्ण तो वास्तव में है, लेकिन हमारे साथ में कार्यकर्ताओं की फौज है, हजारों कार्यकर्ता हमारे साथ में लगे हैं, सभी वर्ग के लोग, और तन मन धन से मेरा सहयोग कर रहे हैं। और हर पोलिंग बूथ पे हमारे कार्यकर्ता बैठ चुके हैं और पूरी जनता का समर्थन है, इसलिए हम लोग इस चुनाव को जीत।
अभी हम देख रहे हैं कि कराल हो, विजयपुर हो, चाहे वीरपुर ब्लॉक हो, आप इन ब्लॉकों में किन मुद्दों को लेकर मैदान में आए हैं?
देखो, ये क्षेत्र बहुत पिछड़ा हुआ है, चाहे आप विजयपुर उठा के देख लीजिए, वीरपुर तहसील देख लो, कराल क्षेत्र देख लो, अगरा बेल्ट देख लो, सेसईपुरा बेल्ट देख लो, पूरी संपूर्ण विधानसभा में विकास के मामले में हमारा क्षेत्र पिछड़ा हुआ है। अगर जनता हमको चुनती है तो हम जनता के विश्वास पर खरे उतरेंगे और जनता का काम करेंगे। जो समस्या उत्पन्न हो रही है पेयजल की, रोजगार की, पलायन हो रहा है, भुखमरी से लोग मर रहे हैं, शोषण का शिकार हो रहे हैं लोग, उन सब मुद्दों को लेकर हम लोग काम करेंगे और रणनीति बनाकर इस पिछड़े हुए क्षेत्र को एक नए विकास की ओर हम लोग ले जाएंगे सभी कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर। और सबसे पहले प्राथमिकता यही रहेगी कि कराल ग्राम पंचायत है, इसको हम सबसे पहले नगर पंचायत का दर्जा दिलवाएंगे और सबरी माता का आश्रम मंदिर का निर्माण भी करेंगे और सभी समुदाय के लिए धर्मशालाओं का निर्माण हम लोग करेंगे और छात्रावास कॉलेजों का निर्माण भी हम लोग सरकार से करवाएंगे। इन मुद्दों के साथ हम चुनाव लड़ रहे हैं। यही है।
के साथ खड़ी हुई है।
देखो, जनता पूरी विजयपुर क्षेत्र की मेरे साथ में है और जो किराए की और भाड़े की भीड़ नहीं थी, जो सभी लोग अपने अपने साधनों से और तन मन से आए थे, क्योंकि हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं थी, लेकिन सब लोग अपने घरों से रोटी बांध के आए, पानी भी लाए थे लोग, जो हमारे लिए लाए थे। इसका मैं जनता के लिए बहुत बहुत आभारी हूँ और उसका मैं धन्यवाद देता हूँ जनता का कि जिन्होंने मेरे।
हाँ, विजयपुर गए थे आप नामांकन दर्ज कराने मल्होत्रा जी का, क्या चुनावी मुद्दा है, क्यों चुनाव लड़ रहे हैं वो?
हमें किसी भी पार्टी ने मतलब टिकट नहीं दिया। पहले तो हमारे विधायक मतलब सीताराम आदिवासी जी भाजपा से टिकट लेते थे और जीते हुए प्रत्याशी होने के बावजूद भी उन्हें मतलब अब की बार टिकट नहीं दिया है। और उसके अलावा कोई भी पार्टी ने हमें टिकट नहीं दिया है, जैसे कि कांग्रेस हुआ उनसे भी मतलब मांगा था और और भी अन्य पार्टी ने हमें मतलब टिकट नहीं दिया। इसलिए हम पच्चीस हज़ार की संख्या में विजयपुर में सभी कार्यकर्ता एकत्रित हुए और नामांकन हुआ और इसमें सर्व समाज ने हमें समर्थन दिया है और मुकेश भाई साहब को जीत दिलाने का।
जी क्या नाम है आपका?
नत्थु करवानिया।
नत्थू जी, आप भी आप क्या कहना चाहते हैं, इस बार आपके समाज से मुकेश मल्होत्रा चुनाव लड़ रहे हैं निर्दलीय, क्या हो पाएगा इस बार?
इस बार हम पूरी मेहनत और लगन से पूरे जो है विजयपुर में एकत्रित हुए थे और अपने कराल क्षेत्र में भी हुए हैं और हम जी जान लगा के मतलब पूरी ताकत से मतलब हम जिताएंगे, जीत दिलाएंगे, मतलब नेताजी का जी जीत दिलाएंगे हम।
क्यों मतलब ये ख्याल आया कि इस बार चुनाव लड़ा जाए, आदिवासी समाज निर्दलीय चुनाव लड़े?
निर्दलीय इसीलिए ख्याल आया कि मतलब कोई सी भी पार्टी ने हमें मतलब टिकट नहीं दिया आदिवासी समाज को, जबकि मतलब सबसे ज़्यादा मतलब दावेदारी है, जिसके वोट जिसकी दावेदारी ज़्यादा है।
मतलब फिर भी होते हुए, और हमारा एक और विधायक जो सीताराम थे वो जीते हुए फिर भी उनके लिए भी नहीं दिया था। हम इस पर भी विश्वास कर लेते कि उनके लिए दे दिया, चलो कोई दिक्कत नहीं है, पर हारे हुए प्रत्याशी को मतलब टिकट दिया है पार्टी ने, तो हम इनको भी दिखा देंगे सभी पार्टियों के लिए कि हम हमारी एकता क्या है, मतलब हम जिता के लाएंगे और हमारा मतलब।
सुमित जी, आप एक युवा हो, युवा होने के नाते क्या संदेश है, चुनाव क्यों लड़ना चाहते हैं मुकेश मल्होत्रा?
हम युवा संगठन की तरफ से पूरा सहयोग करेंगे मुकेश मल्होत्रा जी को। और इतने ही वोट है हमारे, पचासी हज़ार वोट, उनको सब पूरे समर्थन करेंगे। और भी समाज है जो सब उनका साथ देंगे और और भी ऐसे संगठन हम सब मिलकर सहायता करेंगे।
अब तो ये...
जो बी जे पी, कांग्रेस और भी अन्य अन्य पार्टी, उनको सबको को दिखाएंगे कि हमारा कितने वोट है। और भी ये ताकत है, सब हमको बताएंगे कि आदिवासी की क्या ताकत होती है।
हाँ, क्या नाम है आपका?
रिंकू बाजन।
रिंकू बाजुल्ला, क्या कहना चाहते हो चुनावी माहौल में?
हमें ये सब पार्टियों ने, बी जे पी कांग्रेस ने दरकरार किया है ना, उनको बता देंगे कि हमारे आदिवासियों का वोट एक तरफा है और मुकेश मल्होत्रा की जीत हंड्रेड परसेंट हुई।
यानी मुकेश मल्होत्रा को जीत का आप दावा कर रहे हैं, क्या आप अपने समाज के लिए से जिता देंगे उन्हें?
हमारी समाज से भी मिलेगा थोड़ा बहुत वोट, पूरा मिलेगा और आदि समाजों का भी मिलेगा साथ में एक।